पेंचन में देरी होने पर अब बैंक देंगे हरजाना रिजर्व बैंक ने उठाया बड़ा कदम नमस्कार भारती रिजर्व बैंक ने पेंचन पाने वालों के लिए एक बड़ा रहत बड़ा कदम उठाया है दरसल जिन व्यक्ति को सरकारी पेंचन मिलती है अब अगर उसमें देरी होती है तो पेंचन धारकों को व्याद मिलेगा RBI के ताज़ा कदम के बाद पेंचन धारकों को सलाना आठ फसीदी के दर से व्याद का भुकतान किया जाएगा मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक RBI ने सभी सरकारी पेंचन दे बैंकों को निर्देश दिया है कि अगर वे पेंचन क्रेडिट कार्ड क्रेडिट करने में देरी करते हैं तो बैंक बतौर हरजाना पेंचन धारकों आठ फसीदी GST का भुकतान करेंगी RBI ने पेंचन और पेंचन एरियर्स के नियमों को संशोधित कर दिया है RBI का निया निर्देश उस मास्टर स्कूलर का भाग है जिसमें बैंकों दरवारा सरकारी पेंचन दिये जाने का जिकर किया गया था दर असल पेंचन को लेकर आई कई शिकायतों के बार RBI ने ये कद लब उठाया है पेंचन समय पर क्रेडिट नहीं करने पर बैंकों को सलाना आठ पसीदी की दर से जुर्माने का भुकतान करना होगा हालकि पेंचन धारकों को इसके लिए किसी भी तरह का क्लेम करने की जरुरत नहीं होगी बतादे कि निया निर्देश एक अक्टूबर 2008 के बास सभी पेंचन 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 पर लागों माना जाएगा मीडिया रिपोर्ट्स के मताबि पेंचन देने वाले बैंकों को सलाद दी गई है कि समय पर पेंचन धारकों को अकाउंट में पेंचन की रकम जमा करने के लिए और हर और हरजाने से बचाफ के लिए पेंचन और्डर की कॉपी जन्द हासिल कर ले आर्बियाई ने सभी अजन्सी बैंकों को समय पर बैंक पैंचन के वितरन की सला दी है